हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आज कुछ डिफरेंट है, जैसे कि हमारे लल्ला के इस तरह से पुराने गद्दी वगैरह पड़े होते हैं तो वो क्या है, बहुत टाइम होते होते वो थोड़े डल हो जाते हैं, उसका कलर भी साइन है जो वो निकल जाती है और थोड़े छोटे हो जाते हैं, क्योंकि उस पर लल्ला बैठते हैं ना तो जैसे उसका भार होता है तो वैसे वो थोड़े थोड़े छोटे होते जा रहे हैं। तो मेरे पास ऐसे बहुत सारे पड़े हुए हैं तो मैं उसमें से कुछ नया बनाने वाली हूँ। उससे तोड़ना भी नहीं है, फाड़ना भी नहीं है, उसमें से कुछ निकालना भी नहीं है, बस उसके ऊपर हम नया कवर बना देंगे। तो मेरे पास उसी तरह से देखिए छोटे छोटे बहुत सारे हैं और बड़े भी हैं, तो सबको एक कर लेंगे और इसमें से बढ़िया सी गद्दी बनाएंगे और अलग ही कलर में लेंगे। तो मेरे पास कुछ कलर्स की जो जो बोलते हैं ना हम चुन्नी जलाते हैं, तो ऐसे ही मेरे पास एक कपड़ा पड़ा हुआ है, तो बस मैं उसी में से कवर करने वाली हूँ और छोटी गद्दी भी बनाऊंगी। तो देखिए हमारे दो तकिए रेडी हो गए हैं इस तरह से, बस उसे उसके ऊपर जो भी छोटे छोटे थे उसके अंदर डाल दिए हैं। बड़ा लिया है ग्रीन कलर का और उसमें एक छोटा, दूसरे में भी बड़ा ग्रीन और एक छोटा, इस तरह से करके दो रेडी हो गया है। अब थोड़ा कपड़ा और बचा है तो उसमें से हम गद्दी बना लेंगे। तो देखिए इस तरह से सिंपल सी गद्दी भी हमारी रेडी हो गई है। तो देखिए गद्दी रेडी होने के बाद दोनों का एक अच्छा सा सेट बन गया है। तो दो तकिए हो गए और एक गद्दी हो गई। और अब देखते हैं मैं ये किस में रखने वाली हूँ। तो आपके पास भी आपके लल्ला के छोटे छोटे इस तरह से कपड़े पड़े हैं या फिर भगवान की जो चुन्नी वगैरह पड़ी है तो उसका इस तरह से यूज़ कर लीजिए और उसे फेंकिए मत या कहीं गंदगी भी मत फैलाइए। तो इससे इस तरह से आपके घर में कोई अच्छी चीज़ बन जाएगी। और हमारे लल्ला की तो इस तरह से गद्दी रेडी हो गई है, जो उसका झूला है वहाँ पे हमने रख लिया है। और ये मैं पिछली बार लाई थी तो उसका जो कपड़ा था वो पड़ा हुआ था, तो मैंने इस तरह से यूज़ कर लिया है। कभी किसी और वीडियो में बताऊंगी कि जो लल्ला के पुराने कपड़े हुए होते हैं उसमें से मैं क्या बनाती हूँ। तो फिलहाल तो मेरा ये एक DIY हुआ। दूसरा DIY है उसमें मैं कुछ देखिए मोजे है जो हमारे पुराने सॉक्स पड़े होते हैं वो आगे से फट जाते हैं या फिर जो हमारी हील होती है वहाँ से थोड़े निकल जाते हैं या फिर ढीले हो जाते हैं। तो मेरे पास इस तरह से ये चार पड़े हुए सेट है पूरा, और ये बहुत ही अच्छी कंडीशन में, ऐसा नहीं है कि फटे हुए हैं, बस एक है वो आगे से थोड़ा जो है और निकल गए हैं उंगली की तरफ से, तो बस वो मैं कट कर लूँगी कि दोनों जो चारों चार है वही मैं यूज़ करने वाली थी। पर फिलहाल तो मैं अभी तीन ले, ले रही हूँ और एक को साइड में रख रही हूँ। तो देखिए इस तरह से मेरे जो भी हैं वो इस तरह से मैंने आगे के हिस्से में से कट कर लिया है और पीछे का हिस्सा है वहाँ पे सिल लेंगे।
तो पीछे के हिस्से में से सिलने, सिल लेंगे और आगे के हिस्से है वहाँ से हम कॉटन भरेंगे। अगर हमारे पास कॉटन नहीं है तो पुरानी जो कतरन होती है वो भी रख सक, इसमें डाल सकते हो, पर मेरे पास कॉटन है तो मैं कॉटन को फिल करने वाली हूँ। और कई आपके पास अगर आप ऐसी सिलाई करते हो तो आपके पास बहुत सारी कतरनें इकट्ठी हुई हो तो उसे भी आप इसमें फिल करके रख सकते हो। ये मैंने ऐसे ही उल्टा ही रखा है क्योंकि आगे का जो हिस्सा है उससे अच्छा यहाँ पीछे के साइड में ये जो धागे दिए हैं रेड कलर के वो अच्छे लग रहे थे, इसीलिए मैंने वैसे ही रखा है और इस तरह से रोल रेडी कर दिया है। अगर आप भी इसी तरह से पुराने सॉक्स का यूज़ करोगे तो बहुत अच्छे तरीके से इसका इस्तेमाल भी कर पाओगे। तो ये रेडी हो गया है, अब इसका इस्तेमाल मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए मेरे पास एक बॉक्स बनाया हुआ है, ये भी मैंने आपके साथ बहुत टाइम पहले शेयर किया था, तो उसके अंदर इस तरह से रख दिया है। फिलहाल तो मैं मेरी बच्ची है उसके इस तरह से रबर बैंड है वही रखने के लिए ये यूज़ करने वाली हूँ। अगर आप चाहो तो इसके अंदर बैंगल्स रख सकते हो और आपके पास वॉच है, यानी बहुत लोगों को घड़ी का शौक होता है तो ज़्यादातर घड़ी है तो इसमें वो भी आप रख सकते हो। अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी चूड़ियाँ भी रख सकते हो। फिर कोई अच्छी आपकी नेकलेस होते हैं, जैसे कि हम बोलते हैं आपके पास अच्छी अच्छी jewellery हो तो उसे भी इसमें रख सकते हो। फिर जो भी आप रखना चाहो, जैसे कि छोटी छोटी चीज़ें हैं वो भी रख सकते हो। इसमें देखिए मैं मेरी बच्ची की हेयर पिन, हेयर रिबन है वो भी रखती हूँ, पर अभी इसे वॉश करनी है तो जितने भी वॉश करने वाले हैं वो मैंने साइड में रखे हैं, थोड़े गंदे हुए हैं, ये सब वॉश करने के बाद मैं पीछे की साइड लगा लूँगी। तो इस तरह से मेरा एक बॉक्स रेडी हो गया है। ये आप मार्केट में लेने जाओगे तो बहुत महंगा मिलेगा, पर मैंने मेरे पास एक बॉक्स पड़ा था उसके अंदर ही इसे अच्छे से रख लिया है। जब भी मुझे यूज़ करना है तो बस ऊपर का कवर हटाऊंगी और मैं इसे अच्छे से यूज़ कर पाऊंगी और ये गंदा भी नहीं होगा। जब भी चाहिए जिस कलर का वो हम ले सकते हैं। अगर आप इसमें चूड़ी रखोगे तो भी जब भी आपको निकालनी है तो अच्छे से निकाल पाओगे, ये गंदी नहीं लगेगी, फैली फैली नहीं लगेगी। बस इसे उठाना है, इसमें से जो चूज़ करना है वो हमें लेना है। तो आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर से बताना और इस तरह से आप खुद घर पे बनाइए और आपके बहुत सारे पैसे बचा सकते हो और पुरानी चीज़ों का यूज़ कर सकते हो। Thank You.